हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube channel goal to success में। फ्रेंड्स, अगर आप चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर ले। चैनल का नाम है गोल टू सक्सेस। अगर आप NET, J R F, P G T, G I C या फिर असिस्टेंट प्रोफेसर एग्ज़ाम की तैयारी कर रहे हैं सोशियोलॉजी से, तो इस चैनल के साथ जुड़कर आप यहाँ से अपनी स्टडी को कंप्लीट कर सकते हैं। प्लेलिस्ट में उन सभी वीडियोस के फोल्डर्स आपको मिल जाएंगे, आप वहाँ से उन वीडियोस को देख सकते हैं। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। फर्स्ट क्वेश्चन है, व्यसन विहीन अपराध की अवधारणा किसने दी है? ऑप्शंस में है सदरलैंड, टॉफ्ट, लोम्ब्रोसो और मैकेवर। तो यहाँ पर व्यसन विहीन अपराध का जो कॉन्सेप्ट है वो टॉफ्ट का है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अच्छा, ये क्राइम के लिए कल्चर को जिम्मेदार बताते हैं। जो अपराध है उसके लिए एक जिम्मेदार कारक क्या है इनके अनुसार वो संस्कृति बताते हैं, ठीक है। और कहते हैं कि जो समाज, जो मतलब कि जो सोसाइटी या जिस सोसाइटी में जो संस्कृति है वह भौतिकवादी और प्रतिस्पर्धात्मक वाली होगी, उसमें उस समाज में क्या देखने को मिलेगा, लोग प्रतिष्ठा और प्रस्थिति को प्राप्त करने के लिए वहाँ पर होड़ देखने को मिलेगी। ऐसे समाज में वे टॉफ्ट क्या कहते हैं कि क्राइम ज़्यादा होते हैं, ठीक है। तो ये बातें ध्यान रखिएगा। यहाँ पर फर्स्ट क्वेश्चन का राइट आंसर ऑप्शन बी है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, निम्न में से किस विचारक का संबंध सांस्कृतिक वृद्धि के नव उद्विकासीय सिद्धांत से है? ऑप्शंस हैं मॉर्गन, स्टेवर्ड, ग्रेबनर, वाइट। तो यहाँ पर सेकंड क्वेश्चन का राइट क्या हो जाएगा? वाइट हो जाएगा। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत में समन्वित जनजाति विकास परियोजना आरंभ की गई किसके लिए? ऑप्शंस में है अनुसूचित जनजाति के लिए, अनुसूचित जन अनुसूचित जनजाति, फिर सेकंड है ऑप्शन बी अनुसूचित जाति, ऑप्शन सी में है अन्य पिछड़ा वर्ग एंड ऑप्शन डी है अल्पसंख्यक के लिए। तो जो समन्वित जनजाति विकास परियोजना है वो किसके लिए शुरू की गई थी? अनुसूचित जनजातियों के लिए। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है। नेक्स्ट है, निम्न में से किसने कहा है कि नियोजन अतार्किक पर तार्किक श्रेष्ठता है? जो नियोजन है वह अतार्किक पर तार्किक श्रेष्ठता है। ऑप्शंस में है बोटोमो, मैनहीम, बलसारा, एस सी दुबे। तो यहाँ पर फोर्थ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? नियोजन अतार्किक पर तार्किक श्रेष्ठता है, मैनहीम का कहना है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। मैनहीम ज्ञान के समाजशास्त्र और शिक्षा के समाजशास्त्र से संबंधित हैं, ठीक है, ध्यान रखिएगा। इनका जो कॉन्सेप्ट है इंपॉर्टेंट आइडियोलॉजी एंड यूटोपिया है। आइडियोलॉजी एंड यूटोपिया है, ज्ञान के समाजशास्त्र और शिक्षा के समाजशास्त्र से संबंधित है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, मैकेंजी ने ऑटगॉट पीटर के दबाव समूह की जो अवधारणा है उसको क्या नाम दिया?
लॉबी, निजी संगठन, हित समूह, व्यवसाय समूह। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है? हित समूह। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, सोरोकिन ने अपने सामाजिक सांस्कृतिक गत्यात्मकता सिद्धांत में जिन शब्दों का प्रयोग नहीं किया है वे हैं। नहीं किया है बताया है, क्वेश्चन में पूछा गया है। तो चेतनात्मक विचारात्मक संस्कृति है, भौतिक और अभौतिक संस्कृति है। तो किन शब्दों का प्रयोग नहीं किया है वो क्या है? भौतिक और अभौतिक। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? ऑप्शन बी राइट आंसर हो जाएगा सिक्स क्वेश्चन का। ठीक है, इन्हों इनका जो सामाजिक परिवर्तन का था वो क्या था सिद्धांत? चक्रीय सिद्धांत था। सामाजिक परिवर्तन का सोरोकिन ने चक्रीय सिद्धांत दिया था। और समाज का विकास तीन तरह की जो मानसिकता है या संस्कृति है उसके बीच होता है, ये कहते हैं। पहली बताते हैं ऐन्द्रिक शक्ति, ठीक है, संस्कृति, विचारात्मक संस्कृति और आदर्शात्मक संस्कृति। ठीक है, परिवर्तन का इनका जो सोरोकिन का परिवर्तन का जो सांस्कृतिक गत्यात्मकता का सिद्धांत है वो संस्कृति केंद्रित है। ठीक है, ध्यान रखिएगा, संस्कृति उसका केंद्र बिंदु है और परिवर्तन ये सांस्कृतिक दशाओं के बीच में देखने को मिलता है। सांस्कृतिक दशाओं के बीच में उतार चढ़ाव में परिवर्तन की ये बात करते हैं। तो ये बातें आपको ध्यान रखनी है। यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन बी है। नेक्स्ट है, वर्ष 1916 में पूना में विधवा गृह तथा बॉम्बे में इंडियन वुमेन्स यूनिवर्सिटी की जो स्थापना है वो किसने की थी? ठीक है, D K Karve, M G Ranade, G K Gokhale, इनमें से कोई नहीं। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? D K Karve, option A यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, मेलिनोव्स्की के अनुसार संस्कृति का प्रत्येक तत्व प्रकारात्मक होता है। ऑप्शंस देखिए, ऑप्शन ए कह रहा है मात्र व्यक्तियों के लिए, ऑप्शन बी कह रहा है मात्र समूहों के लिए, ऑप्शन सी संस्थाओं और व्यक्तियों के लिए, एंड ऑप्शन डी व्यक्तियों और समूहों के लिए। तो यहाँ पर एट्थ का राइट आंसर क्या हो जाएगा? व्यक्ति और समूहों के लिए, ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ये जो मेलिनोव्स्की हैं ये व्यक्ति को समाज से अधिक महत्वपूर्ण मानते हैं। ठीक है, व्यक्ति को समाज से, सोसाइटी से अधिक महत्वपूर्ण बताते हैं, मानते हैं। और मानव की जो आवश्यकताएं हैं वे मेलिनोव्स्की के जो अध्ययन की केंद्र वस्तु है या केंद्र बिंदु है मानव की आवश्यकताएं। ठीक है, और संस्कृति को क्या कहते हैं कि एक ऐसा साधन है जिसके द्वारा जो व्यक्ति होता है वो अपनी आवश्यकताओं को पूरा करता है। ठीक है, तो ऑप्शन क्या हो जाएगा? डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा सही नहीं है? पूर्व संस्था की जो अवधारणा है गॉफमैन, पूर्व औद्योगिक समाज सोबर्ग, उत्तर उत्तर आधुनिक समाज दुर्खीम, सकेंद्रित जोन सिद्धांत बर्गेस। तो क्या सही नहीं है ये बताना है। तो उत्तर आधुनिक समाज दुर्खीम ये सही नहीं है, बाकी के सही हैं। यानी पूर्व संस्था का कॉन्सेप्ट गॉफमैन का हो जाएगा, पूर्व औद्योगिक समाज सोबर्ग हो जाएंगे, सकेंद्रित जोन का सिद्धांत बर्गेस हो जाएगा। अच्छा, उत्तर आधुनिक समाज से संबंधित कौन है ये आप बताइएगा, कॉन्सेप्ट किसका है। यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन सी हो जाएगा। नेक्स्ट है, भारत में कारखाना अधिनियम पारित हुआ, कब हुआ? 1946, 1947, 1948 या फिर 1949 में। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा, भारत में जो कारखाना अधिनियम है वो कब पारित हुआ, 1948 में। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, यह किसने कहा है कि पार्श्विक प्रेरणाओं का मानवीकरण करना प्राथमिक समूहों द्वारा की जाने वाली सबसे महान सेवा है? ऑप्शन देख लीजिए, Cooley, Fairchild, Gillen and Gillen, MacIver and Page. तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है, कूले है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। प्राथमिक समूह की जो बात है वो सबसे पहले 1909 में जो बुक है सोशल ऑर्गेनाइजेशन उसमें इन्होंने की थी कूले ने बात। और कूले क्या कहते हैं, ऐसा समूह जिसकी विशेषता आमने सामने का घनिष्ठ प्राथमिक संबंध हो या सहयोग हो, और इसके निर्माण के लिए भी यानी प्राथमिक समूह के निर्माण के लिए तीन आवश्यक, आवश्यक तत्व बात बताते हैं, ठीक है, या आवश्यक भौतिक दशाओं की बात करते हैं प्राथमिक समूह के निर्माण के लिए। अब ये कौन सी तीन आवश्यक भौतिक दशाएं हैं, पहले बताते हैं शारीरिक शारीरिक समीपता, दूसरा लघु आकार या छोटा आकार, और तीसरा संबंधों की अवधि, ठीक है। तीसरा क्या है, संबंधों की अवधि। तो ये ध्यान रखिएगा। यहाँ पर राइट आंसर ऑप्शन ए है। नेक्स्ट है, पश्चिमीकरण की प्रक्रिया को ही आधुनिकीकरण किसने कहा है? ऑप्शंस में है Wilbert Moore, Daniel Lerner, Yogendra Singh, David McClelland. तो यहाँ पर ट्वेल्थ का राइट आंसर क्या हो जाएगा, डेनियल लर्नर। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, किसने सामाजिक व्यवस्था को समाजीकरण के यंत्र तथा सामाजिक नियंत्रण के यंत्र में वर्गीकृत किया है? ऑप्शन देखिए, R Brown, T Parsons, R K Merton या फिर नाडेल। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है, पार्सन्स। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। पार्सन्स के इंपॉर्टेंट बुक्स कौन कौन सी हैं, the structure of social action, ठीक है, the structure of social action, the social system, ठीक है, सेकंड क्या है द सोशल सिस्टम, थर्ड है इकोनॉमी एंड सोसाइटी, थर्ड है इकोनॉमी एंड सोसाइटी, फोर्थ है सोशल स्ट्रक्चर एंड पर्सनैलिटी, ठीक है, ध्यान रखिएगा social structure and personality. And last important क्या है, the system of modern societies, the system of modern societies. तो ये किसकी बुक्स हो गई, पार्सन्स की हो गई, ठीक है, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, जिस प्रक्रिया के आधार पर किसी समुदाय में जाति गतिशीलता की माप की जाती है उसे हम क्या कहेंगे? नगरीकरण, संस्कृतिकरण, पश्चिमीकरण या फिर आधुनिकीकरण। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? किस प्रक्रिया के आधार पर इनमें से किसी समुदाय में जाति की गतिशीलता की माप की जाएगी? तो संस्कृतिकरण होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इस कॉन्सेप्ट का, ये जो कॉन्सेप्ट है सबसे पहले किसने दिया था? एम एन श्रीनिवास ने दिया था, ठीक है। रामपुरा की कुर्ग जो जाति है उसका अध्ययन किया था। संस्कृतिकरण क्या होता है? कोई निम्न जाति किसी उच्च जाति के मूल्यों, प्रतिमानों, आदर्शों, इन सभी का अनुकरण इस विश्वास से करती है कि कुछ पीढ़ियों के बाद क्या हो जाएगा कि उनके जो जाति पदक्रम है उनमें उसका जो उनका स्थान है वह पहले से क्या होगा, बेहतर होगा। और अगर किसी ने वीडियो नहीं देखी है तो आपको प्लेलिस्ट में वीडियो मिल जाएगी एम एन श्रीनिवास की संस्कृतिकरण का जो कॉन्सेप्ट है उसके बारे में बताया गया है उसमें, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, ऑप्शन बी। नेक्स्ट है, वह कौन है जिसके अनुसार वैश्वीकरण विश्व चेतना को घनीभूत करने वाली प्रक्रिया है? किसने कहा इनमें से, ठीक है। एंथोनी गिडेंस है ऑप्शन में, आर रॉबर्टसन है, डी एन धनाग्रे हैं, ऑप्शन डी में इनमें से कोई नहीं, ठीक। तो यहाँ पर क्या होगा, रॉबर्टसन, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किस समाज वैज्ञानिक ने सामाजिक परिवर्तन के सांस्कृतिक कारक को सर्वाधिक महत्वपूर्ण सिद्ध किया है? पेरेटो, वेबर, मार्क्स, डेहरेंडॉर्फ। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? वेबर होगा, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। व्याख्यात्मक समाजशास्त्र के जनक हैं, ठीक है, और सामाजिक क्रिया का सिद्धांत दिया हुआ था, ठीक है। चार तरह की क्रिया की बात करते हैं, तार्किक क्रिया, मूल्यांकनात्मक क्रिया, भावात्मक या प्रभावात्मक क्रिया और परंपरात्मक क्रिया, ठीक है। तो ये चार तरह की क्रियाओं की बात वेबर ने की। व्याख्यात्मक समाजशास्त्र के जनक है, सामाजिक क्रिया का जो उनका कॉन्सेप्ट था, ठीक है, तो वेबर यहाँ पर है राइट। नेक्स्ट है, नियोजन लोगों की सहभागिता से किसी देश की सरकार द्वारा परिवर्तन की एक चेतन एक चेतन प्रयास है, ठीक है। नियोजन लोगों की सहभागिता से किसी देश की सरकार के द्वारा परिवर्तन का एक चेतन परि चेतन प्रयास है, किसने कहा है? गुन्नार मिर्डॉल हैं, लेविस लार्विन हैं, जवाहरलाल नेहरू हैं, एंड ऑप्शन में क्या है, इनमें से कोई नहीं, डी ऑप्शन में, ठीक है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है?
Gunnar Myrdal. Option A यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, या किसने कहा है कि पेशा और केवल पेशा ही जाति की उत्पत्ति का कारण है? नेसफेल्ड, रिजले, होकार्ट और हट्टन है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है? नेसफेल्ड है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। जाति उत्पत्ति का उन्होंने व्यावसायिक सिद्धांत दिया था और क्या कहते हैं, जो जाति है वह एक क्या है, एक पेशागत समूह है। ठीक है, जाति और पेशे में क्या बताया है, व्यवसाय में गहरा संबंध होता है। जाति को पेशागत समूह बताया और जाति और पेशे में यानी व्यवसाय में ये गहरा संबंध बताते हैं। ठीक, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, हिंदू धर्मशास्त्रों के अनुसार हिंदू विवाह के उद्देश्यों का सही क्रम बताना है। तो यहाँ पर क्या है, धर्म प्रजा रति। ऑप्शन डी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। नेक्स्ट है, elementary forms of the religious life, ये बुक किसकी है? ऑप्शंस में है मैक्स मुलर, टाइलर, दुर्खीम, राधाकृष्णन। तो यहाँ पर दुर्खीम हो जाएगा, ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। इसके अलावा division of labour in society, the rules of sociological method, ठीक है, एजुकेशन एंड सोशियोलॉजी, ये कुछ इंपॉर्टेंट बुक्स हैं दुर्खीम की, तो इन्हें ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सी घाटी भ्रंश घाटी से होकर प्रभावित होती है? ठीक है, कौन सी नदी है जो भ्रंश घाटी से होकर प्रभावित होती है? तापी नदी, कृष्णा नदी, महानदी, गोदावरी नदी। ठीक, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है? तापी नदी है। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ये जो तापी नदी है यह प्रायद्वीपीय भारत की महत्वपूर्ण एक नदी है। ठीक, मध्य प्रदेश में जो बैतूल जिला है वहाँ पर जो सतपुर सतपुड़ा पहाड़ियाँ हैं वहाँ से ये निकलती है। ठीक है, और जो नर्मदा नदी है वो भी क्या है, एक प्रायद्वीपीय नदी है। ठीक, जो कि भ्रंश घाटी से बहती है या निकलती है। हम्म, तो ये याद रखिएगा, तापी के अलावा नर्मदा भी है। हम्म, तो ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, निम्न में से कौन सा अनुच्छेद राज्य सरकार को ग्राम पंचायतों का गठन करने के लिए निर्देशित करता है? तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, अनुच्छेद 40, ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, क्या कहता है, संविधान में राज्य के नीति निर्देशक जो सिद्धांत है उसके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की व्यवस्था की गई है। 40 में आर्टिकल जो 40 है उसमें संविधान में राज्य के जो नीति निर्देशक सिद्धांत हैं उनके अंतर्गत पंचायती राज प्रणाली की बात की गई है। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, भारतीय संविधान के किस निम्न में से किस अनुच्छेद के तहत उत्तर प्रदेश में महाधिवक्ता की नियुक्ति होती है? उत्तर प्रदेश में, ठीक, तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है?
ऑप्शन ए है आर्टिकल एक सौ पैंसठ, ठीक है, अनुच्छेद एक सौ पैंसठ है। राज्यों में महाधिवक्ता की नियुक्ति की बात करता है और ये जो नियुक्ति होती है वह राज्यपाल करता है और इसकी योग्यता क्या होती है महाधिवक्ता की, कि ये हाईकोर्ट, ठीक है, हाईकोर्ट के न्यायाधीश, जो न्यायाधीश है, पद है, उस पर नियुक्त होने की योग्यता रखता हो और राज्य का सर्वोच्च विधि अधिकारी हो, ठीक है, ये योग्यताएं हैं इसकी। तो अनुच्छेद एक सौ पैंसठ हो जाएगा। नेक्स्ट है, कन्नौज पर मोहम्मद गजनवी के आक्रमण के समय वहाँ का शासक कौन था? राज्यपाल, आनंदपाल, विद्याधर, त्रिलोचनपाल। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? राजपाल हो जाएगा, ठीक है, क्या हो जाएगा? राजपाल हो जाएगा, हम्म, राजपाल हो जाएगा। ऑप्शन ए यहाँ पर राइट आंसर है, ठीक है। जब जो महमूद गजनवी है उसने जब कन्नौज पर आक्रमण किया था तो वहाँ के जो रा, जो राज्यपाल है वहाँ का वो शासक था, ठीक है, वहाँ पर उसका शासक था। और जो कह सकते हैं जो प्रतिहार वंश है, ठीक है, वो राज्यपाल क्या था, प्रतिहार वंश का अंतिम शासक था, ठीक। तो ये भी याद रखिएगा, ऑप्शन ए यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, निम्न में से किस प्रजाति को भारत से निर्यात के लिए सर्वाधिक प्राथमिकता दी जाती है? आम की बात हो रही है, ठीक है, भारत से निर्यात के लिए सर्वाधिक प्राथमिकता दी जाती है लंगड़ा आम, चौसा आम, अल्फांसो आम या फिर फजली आम। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है? अल्फांसो आम। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। अल्फांसो आम को क्या कहते हैं? हापुस आम भी कहते हैं, ठीक है, क्या कहते हैं? हापुस। तो यह ध्यान रखिएगा, ऑप्शन सी है यहाँ पर। नेक्स्ट है, वायुमंडल में निम्न की उपस्थिति के कारण वायु में जो पीतल है वो फीका पड़ जाता है। क्या पाया जाता है वायुमंडल में, ठीक है, जिस वजह से जो पीतल है वो फीका पड़ता है? Oxygen, hydrogen sulphide, carbon dioxide या फिर नाइट्रोजन। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या हो जाएगा? हाइड्रोजन सल्फाइड। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। पीतल क्या है? एक मिश्र धातु है और ये तांबे और जिंक से के जो संगठन होते हैं, तत्व होते हैं, उनसे मिलकर के बनता है, ठीक है। तो ऑप्शन बी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, भारत में किसी राज्य के राज्यपाल को पद और गोपनीयता की जो शपथ है वो कौन दिलाता है? राज्यपाल को, ठीक है। उसके पद और जो गोपनीयता है उसकी शपथ की बात हो रही है, इनमें से कौन दिलाता है? तो भारत का राष्ट्रपति है ऑप्शन में, भारत का उपराष्ट्रपति हो जाएगा, राज्य के उच्च न्यायालय का मुख्य न्यायाधीश या कि या फिर राज्य की विधानसभा का अध्यक्ष। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? ऑप्शन सी, राज्य के उच्च न्यायालय का जो मुख्य न्यायाधीश होता है वो शपथ दिलाता है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है। अच्छा, किस आर्टिकल, किस अनुच्छेद में इसकी बात है? ठीक है, तो अनुच्छेद एक सौ उनसठ में ये वर्णन है, यानी इसकी बात की गई है।
ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, एक वर्ष के अंतर्गत स्वराज की प्राप्ति किस आंदोलन का लक्ष्य था? ठीक है, उद्देश्य था कि एक वर्ष के अंतर्गत स्वराज की प्राप्ति है, ये लक्ष्य है। अब किस आंदोलन का है ये लक्ष्य? खिलाफत आंदोलन है, गृह शासन आंदोलन है, असहयोग आंदोलन है और भारत छोड़ो आंदोलन है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या होगा? असहयोग आंदोलन हो जाएगा। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर हो जाएगा। ठीक है, कब से कब तक था जो चला था? 1 अगस्त 1920 से 12 फरवरी 1922 तक। ठीक है, 1 अगस्त 1920 से 12 फरवरी 1922 तक था। गांधी और राष्ट्रीय कांग्रेस के नेतृत्व में ये जो असहयोग आंदोलन है वो चलाया गया था और इसका जो लक्ष्य था वो क्या था? एक वर्ष के अंदर जो है स्वराज को प्राप्त करना था। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट है। नेक्स्ट है, विश्व की सबसे गहरी झील बताना है कौन सी है? टिटिकाका है, विक्टोरिया है, बैकाल है, मृत सागर है। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है? विश्व की जो सबसे गहरी झील है बैकाल है। ऑप्शन सी यहाँ पर राइट आंसर है। और ये जो बैकाल झील है, ठीक है, जो कि गहरी झील है, यहाँ से अंगारा नदी है उसका उद्भव होता है, ठीक है, उसका उद्गम होता है अंगारा नदी का, तो ये भी ध्यान रखिएगा। नेक्स्ट है, निम्न में से किन दो शासकों के बीच में सत्रह मई उन्नीस सौ सत्रह मई पंद्रह सौ चालीस में कन्नौज के पास युद्ध हुआ था? ठीक है, तो ऑप्शंस में है हुमायूं सुल्तान मोहम्मद नुहानी, शेरशाह एवं हुमायूं, शेरशाह मिर्ज़ा कामरान, मोहम्मद शाह और हुमायूं। तो यहाँ पर राइट आंसर क्या है? शेरशाह और हुमायूं के बीच हुआ था। ऑप्शन बी यहाँ पर राइट आंसर था। हम्म, राइट आंसर है शेरशाह और हुमायूं के बीच हुआ था सत्रह मई 1540 में। और ये युद्ध कौन सा था? कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध। ठीक है, कन्नौज या बिलग्राम का युद्ध युद्ध था। और इसमें जो हुमायूं है उसकी पराजय हुई थी, हारा था हुमायूं। ठीक है, तो ये भी याद रखिएगा। तो फ्रेंड्स आज की वीडियो में बस इतना ही। I hope ये आपको वीडियो पसंद आई होगी। अगर पसंद आई है तो प्लीज़ लाइक करिएगा, कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। चैनल पर अगर आप नए हैं तो चैनल को भी ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा एंड इस वीडियो को जितना हो सके ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के साथ शेयर भी ज़रूर करिएगा। Thank you.